हेलो स्टूडेंट्स तो देखिए आज हम लेकर आए हैं रिफ्लेक्शन बेस्ड एक Numerical है, जो देखने में इतना बड़ा सा लगता है बट उसका आंसर बड़ा ही सिंपल है। जैसे क्वेश्चन है 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी के एक अवतल दर्पण का उपयोग करके हम किसी बिंब का सीधा प्रतिबिंब प्राप्त करना चाहते हैं। बिंब की दर्पण से दूरी का परिसर क्या होना चाहिए? नेक्स्ट क्वेश्चन उसने पूछा, प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होगी? नेक्स्ट पूछा, प्रतिबिंब बिंब से बड़ा है अथवा छोटा है? इस स्थिति में प्रतिबिंब बनने का एक किरण आरेख खींचिए। तो देखिए, देखने में यूँ लगता है इतने सारे सवाल एक छोटे से क्वेश्चन में पूछ लिए गए हैं और कैसे जवाब दिया जाए। सिंपल सा आंसर है, सबसे पहले ये देखिए दर्पण कौन सा है, अवतल दर्पण है। दूसरी चीज़ आप ये देखिए कि प्रतिबिंब कैसा बनना है, सीधा बनना है, उल्टा बनना है। देखिए उसने क्या कहा कि बिंब का सीधा प्रतिबिंब प्राप्त करना है। तो सर दो चीज़ तो हमारी क्लियर हो गई। अवतल दर्पण में बिंब का सीधा प्रतिबिंब सिर्फ एक ही स्थिति में बनता है, वो है कि आपका मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच। देखिए अगर हम ड्रॉ करना चाहते हैं, क्योंकि आरेख तो ड्रॉ करना ही करना है, ये आपका क्या है, मुख्य अक्ष, और ये हम ड्रॉ कर रहे हैं आपका अवतल दर्पण। अवतल दर्पण को ड्रॉ करने के लिए आप इस तरीके से पेंटेड सरफेस दिखाते हैं। ये 15 सेंटीमीटर दूरी पर एफ है, इस ये दूरी कितनी है आपकी 15 सेंटीमीटर। उसने क्या कहा है कि 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी, मीन्स ये आपकी 15 सेंटीमीटर है। अब जब साफ-साफ बोला है कि अवतल दर्पण है और प्रतिबिंब सीधा प्राप्त करना है, सीधा प्राप्त करना है तो सबसे पहली चीज़ तो यही रहेगी कि जो बिंब होगा वो आपका कहीं ना कहीं एफ और पी के बीच रखा है। पी क्या है आपका मुख्य अक्ष, मुख्य फोकस आपका ये है, और ये क्या है ध्रुव जिसको बोलते हैं। मुख्य अक्ष पर जो आपका दर्पण के बीच में पॉइंट है उसको क्या बोलते हैं हम, ध्रुव। और ये आपका क्या है मुख्य फोकस। तो जब भी सीधा प्रतिबिंब चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा, बिंब की जो स्थिति है वो एफ और पी के बीच में होगी, ये आपको पता होना चाहिए सीधे प्रतिबिंब के लिए। अब हम किरण आरेख कैसे बनाएंगे, जो फर्स्ट आपकी कंडीशन आती है वो ये आती है कि अगर किरण सीधी जाएगी तो वो कहाँ से जानी है, उसको वापस कहाँ जाना पड़ेगा, आपके मुख्य फोकस से। तो देखिए मुख्य फोकस से तो वो जाएगी नहीं आपकी, ऐसे ऐसे करके आप पीछे बढ़ाइए इसको, ये डॉटी डॉटी लाइन की फॉर्म में आपकी आ जाएगी। नेक्स्ट आपका क्या है, दूसरी जो आपकी रेखा जाती है वो सी से जाती है और सी से भी फिफ्टीन है तो ये ऑलमोस्ट आपका सी होगा, और दूसरी रेखा कहाँ जाएगी आपकी सी से। ये देखिए आप सी से ड्रॉ कीजिए ऐसे। अगर हम इस तरफ लेके जाएंगे, ये मुख्य फोकस वाली लाइन है, ये देखिए, इस पे दोनों एरो ऐसे आएँगे और इस पे ऐसे आएगा। ये मुख्य फोकस से जाने वाली जो किरण है और जो ये सी से वक्रता त्रिज्या से जाने वाली किरण है, ये दोनों आप देखिए इनकी दूरी कम होती जा रही है, यानी ऐसा लग रहा है कहीं मिलेंगी ही नहीं। तो हम इनको क्या करते हैं, आगे बढ़ा देते हैं, यानी आपका प्रतिबिंब कैसा बनेगा, आभासी बनेगा। कैसा बनेगा, आभासी बनेगा। अब जब यहाँ पे ये मिल रही है, वहाँ पे देखिए ये आपका प्रतिबिंब हो गया। ध्यान देना, ये प्रतिबिंब यहाँ पर नहीं मिल रहा, सीधी रेखाओं से नहीं मिल रहा, बल्कि डॉटेड करके आपको आगे बढ़ानी पड़ रही है, वहाँ पे बन रहा है। तो डॉटेड लाइन से जो भी प्रतिबिंब बनता है वो कैसा होता है, आभासी। और आप ये देखिए, ये साइज था बिंब का, अब ये प्रतिबिंब का साइज है, तो प्रतिबिंब कैसे होगा, बड़ा होगा। तो हमारे क्वेश्चनों का जवाब सबका क्लियर है। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा था, बिंब की दर्पण से दूरी का परिसर। बिंब की दर्पण से दूरी का परिसर क्या होगा? तो दूरी का परिसर आपका जब ये 15 सेंटीमीटर है तो दूरी का परिसर क्या होगा, जीरो टू फिफ्टीन के बीच, यानी जीरो से फिफ्टीन के बीच कहीं भी आपका बिंब रखा जा सकता है। नेक्स्ट उसने पूछा प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी है, तो प्रतिबिंब कैसा होगा, आभासी होगा। प्रकृति का मतलब क्या है कि वास्तविक हो या आभासी, क्योंकि डॉटेड लाइन से मिला है। नेक्स्ट उसने पूछा है कि प्रतिबिंब बिंब से बड़ा है अथवा छोटा, तो आप देखिए कि प्रतिबिंब कैसा है, बिंब से बड़ा है, बिंब से बड़ा होगा। नेक्स्ट उसने पूछा इस स्थिति में प्रतिबिंब बनने का एक किरणारेख, ये आपका किरणारेख हो गया। तो दूरी, क्योंकि फोकस जो ध्रुव है उससे लेकर और फोकस तक की दूरी 15 दे रखी है, तो 15 से कम होगा और जीरो से ज़्यादा। प्रतिबिंब आभासी क्योंकि डॉटेड लाइन से मिला है, प्रतिबिंब बिंब से बड़ा होगा। तो ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए कि सीधा प्रतिबिंब केवल एक ही स्थिति में बनता है जब बिंब एफ और पी के बीच हो, ध्रुव और मुख्य फोकस के बीच। तो बड़ा क्वेश्चन देखकर घबराना नहीं है, बस लैंग्वेज को ध्यान से पढ़ना है। Okay, thank you.